हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग? आज हम हमारा history का फर्स्ट चैप्टर करने वाले हैं। तो देखो, पहले चैप्टर का नाम क्या है हमारा? Sources of history, ये हम करेंगे। ओके, इसका जो क्वेश्चन आंसर है, एक्सरसाइज, ये सारी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के भी वीडियोस मिलते रहे। और इस वीडियो से पहले मैंने और भी सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स दे दिए हैं, तो अगर आप वो नहीं देखो तो देख, वो देख लो। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। अभी देखो यहाँ पे क्या है एक्सरसाइज में आपको पहला क्या है, complete the names of the following sources of history. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, जो नेम्स दिए ना आपको Sources of history के, तो उसका आपको कंप्लीट करना है। पहला देखो क्या है, आपको स्टार्टिंग में एल और लास्ट में डी दिया है, तो इसके बीच में जो आपको फिल करना है वो क्या रहेगा, एल के बाद आएगा आपका ई, फिर उसके बाद जी, फिर उसके बाद ई, उसके बाद एन और लास्ट में आपका डी है, तो क्या हो जाएगा, लेजेंड। सेकंड क्या आपको देखो टी है और लास्ट में एच है, तो बीच में आपका क्या आ जाएगा, आपका ए आर आई के, तो क्या हो जाएगा, तारीख, ठीक है। उसके बाद देखो थर्ड क्या आपको स्टार्टिंग में बी है, लास्ट में आर है, तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, उसके बाद आपका बी के बाद आ जाएगा ए के एच के एच ए, उसके बाद लास्ट में आपका आर है, तो क्या हो जाएगा आपका बखार। उसके बाद देखो फो-, यहाँ पे फोर्थ में आपको क्या है, आपको पी है और लास्ट में ए है, तो इसमें क्या आ जाएगा आपका बीच में, बीच में आपको लिखना है ओ डब्ल्यू ए डी और लास्ट में आपका ए है, तो क्या हो जाएगा पोवाड़ा। फिफ्थ क्या है आपको देखो यहाँ पे आई दिया है, उसके बाद देखो यहाँ पे आई है, फिर आई है, उसके बाद लास्ट में आपका एन है, तो क्या हो जाएगा इसके बीच में दे-, देखो यहाँ पे जो आपका आएगा आई के बाद एन एस सी आर, उसके बाद ये वाला आई है, इस वाले आई के बाद आए, आ जाएगा आपका पी टी, उसके बाद ये आई है, उसके बाद आपका आ जाएगा ओ, ये एन लास्ट में, तो क्या हो जाएगा इंस्क्रिप्शन, ठीक है। क्या मतलब उसका मतलब क्या होता है, कोई चीज कोई बुक में या मॉन्यूमेंट पे लिखी हुई है उसको इंस्क्रिप्शन बोलते हैं, ठीक है। सिक्स आपको क्या है देखो आपको एम है, उसके बाद देखो यहाँ पे डैश है, फिर यू है, टी है, तो इसके बीच में क्या आएगा, एम के बाद आएगा आपका ओ एन, फिर यू है, उसके बाद आपका आ जाएगा एम ई एन, लास्ट में टी, तो क्या हो जाएगा मॉन्यूमेंट। मतलब क्या, जो मॉन्यूमेंट क्या रहता है, कोई भी इमारत या कुछ जो किसी की याद में बनाया जाता है उसको बोलते हैं। ओके, देखो सेकंड आपको क्या है, let's write. क्या है देखो पहले आपको यहाँ पे, यहाँ पे पहले आपको what do monuments include, मतलब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं, मॉन्यूमेंट मतलब क्या होता है, किसी की याद में कोई इमारत या कुछ भी बनाना, उसको मॉन्यूमेंट बोलते हैं। तो कि क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि मॉन्यूमेंट्स में क्या क्या आता है, हमने जो चैप्टर में पढ़ा है मॉन्यूमेंट में क्या क्या आता है। तो देखो इसमें आप क्या लिख सकते हो, इसमें आप लिख सकते हो मॉन्यूमेंट्स इंक्लूड समाधि, समाधिज, ग्रेव्स, वीरगाला एंड बिल्डिंग्स। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो मॉन्यूमेंट रहते हैं ना उसमें देखो जो क, क, अ, जो कबर ये सब रहती है, या तो वीरगाला, मतलब वीरगाला क्या होता है, वो एक पत्थर रहता है जिसको ना किसी, अ, योद्धा की याद में बनाया जाता है, उस पर लिखा जाता है, वो वीरगाला होता है। और बिल्डिंग बोले ये सारी चीज़ें, तो ताजमहल देखो एक मॉन्यूमेंट है ना, अ, तो वही बोल रहे हैं कि ये सारी चीज़ मॉन्यूमेंट में आती है।
ठीक है। सेकंड क्या है देखो, व्हाट इज अ तारीख। अब बोले आपको तारीख क्या होता है, तो आप इसमें क्या लिख सकते हो, आ तारीख इज अ तारीख is a sequence of events. मतलब क्या बोले, जो तारीख है या तो उसे हम तारीख भी बोलते हैं, जो एक क्या होता है सीक्वेंस ऑफ इवेंट होता है, मतलब कि जो घटना हुई रहती है ना वो रहता है, ठीक है, एक के बाद एक। अब देखो थर्ड क्या है आपको, what qualities of the author are important in the writing of history. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो ऑथर रहते हैं, जो history लिखते हैं history के बारे में, उनकी क्या, उनमें क्या खासियत रहती है, उन, उनकी क्वालिटीज़ क्या रहती है, वो पूछ रहे हैं। तो आप इसमें क्या लिख सकते हो, authors impartiality and neutrality are important in the writing of history. अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो लोग history लिखते नहीं है उनकी इम्पार्शियलिटी और न्यूट्रलिटी, मतलब कि वो किसी के, अभी समझ लो कोई history लिख रहा है, लिख रहा है, अब मुगल के बारे में कोई history लिख रहा है, ठीक है, अगर उसे मुगल लोग, आ, पसंद है तो क्या करेगा, मुगल लोग के बारे में अच्छा अच्छा लिख देगा। या तो अभी कोई history लिख रहा है जिसको अंग्रेज के बारे में history लिखना है, समझ लो ब्रिटिश ही है वही history लिखने वाला, तो क्या करेगा, ब्रिटिश के बारे में अच्छा अच्छा लिख देगा। तो मतलब ऐसा रहना चाहिए कि कोई इंसान जो इम्पार्शियल रहे और न्यूट्रल रहे, मतलब कि उसको ये नहीं रहे कि मैं इसके बारे में अच्छा लिख देता हूँ इसके बारे में खराब, जो असली में जो चीज़ें हुई है वो लिखना है, ठीक है। तो इसके लिए जो एक ऑथर जो history लिखता है ये ज़रूरी है कि वो किसी का साइड नहीं ले, न्यूट्रल होकर history लिखे। ओके, थर्ड देखो क्या है आपको, find the odd man out. इसमें देखो आपको बोले ऑड, ऑड मैन आउट यहाँ पे फाइंड करना है। पहला देखो आपको यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको है material sources, written sources, unwritten sources, oral sources. तो इसमें देखो आपको क्या रहेगा, इसमें आपका रहेगा अनरिटन सोर्सेज, यहाँ पे देखो। उसके बाद सेकंड देखो आपको क्या है, monuments, coins, cave, sculpture, stories. इसमें आपका क्या आएगा, इसमें आपका आ जाएगा स्टोरीज, ठीक है। उसके बाद आपका थर्ड क्या है देखो, थर्ड है आपका बुर्जा पतराज, टेम्पल्स, ट्रीटाइजेस, पेंटिंग्स। तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, इसमें आपका आ जाएगा टेम्पल्स, ठीक है। फोर्थ क्या है, ओविस, तारीख्स, फोक टेल्स, मिथ्स। इसमें आपका क्या आ जाएगा, तारीख्स, ठीक है। अब देखो फोर्थ क्या, एक्सप्लेन द फॉलोइंग कॉन्सेप्ट्स। पहला क्या है, मटेरियल सोर्सेज। तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो, ये मटेरियल सोर्स का कंप्लीट आंसर है, ठीक है। अब देखो सेकंड क्या आपको रिटर्न सोर्स। तो रिटर्न सोर्स में देखो जो आपको लिखना रहेगा वो ये रहेगा, ये इसका कंप्लीट आंसर है रिटर्न सोर्स का। ओके, अभी देखो आपको थर्ड क्या है, थर्ड में आपका ओरल सोर्सेज। तो ओरल सोर्सेज में जो आपको लिखना रहेगा वो ये है, ये इसका कंप्लीट आंसर है ओरल सोर्स का। अब देखो आपको फिफ्थ में क्या दिया है, आपको फिफ्थ में बोला is it necessary to evaluate sources of history, give your opinion. तो इसमें देखो जो आप लिखोगे वो इसका ये देखो ये कंप्लीट आंसर है। इसमें देखो आपको अपना ओपिनियन भी बताना है, तो आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, अभी देखो, अभी यहाँ पे आपको क्या सिक्स में write why in your in your own words, ठीक है। तो इसमें देखो पहला आ, क्या है आपको, a stone inscription is considered to be an authentic source of history. तो इसको देखो, इसका जो आंसर रहेगा आप ये लिख सकते हो, ये इसका कंप्लीट आंसर है, ठीक है। अभी लास्ट में देखते हैं, लास्ट में क्या आपको सेकंड आपको oral sources reveal various aspects of people's lives. तो इसका देखो जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा, इससे ये आप लिख सकते हो, इसका कंप्लीट आंसर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको अगला चैप्टर दूंगा जो है second Indian before the times of Shivaji Maharaj. ये आपको कल चैप्टर ये मिल जाएगा, तो आप ये वाला वीडियो भी जरूर देखना। और जो आप अभी हमने वीडियो के, अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.